बेश्ट चैमरा स्मार्टफून अडर 15,000 तो भई अगर आपका बज़िड पचास जार है पचास जार के बज़िड में आप एक तगड़ा स्मार्टफून लेना जाते हैं जो की कैमरे के लिए बहुत अपर हो तो यार ये वीडियो सिर्फ आपके लिए वीडियो को पूरा द करने से निनननों वाट जाते हैं स्मार्टफून की का duod Inc. अगर आपको बहुत के देखने को मिल जाते हैं औंश ने अड़ाइट तगरा डिस्पे वीडियोर जाता है अगर आपको स्मार्टफों चाहिए प्लस अगर आपने गेमिंग करनी है मल्टी डास्किंग करनी है प्लस अगर आप नेट्फिल्स प्राइम वीडियो यूडियो वीडियो देखने के जालश क्यों ना तब भी आपके लिए पॉफेक्ट डील हो जगती है वान प्लस एट प्रो बहुत लोगों ने इसको परचेज किया बहुत लोगों ने पसंद किया प्लस आपको 4.5 रेटिंग मिल जाती है अमजन टैग बगार भी देखने को मिल जाता है बहुत तगड़ा स्मार्टफोन है अभी बात करते है इसके में स्पैसिफिकेशन की तो ड इसके स्वाइब करना है आप जा सकता हो अगर आपने स्मार्टफोन की अजाना है आप जा सकता हो अगर आपने सिर्फ करना है आप आपको बीदेखना भी चाहिए ठीक है मैंने लिंक परवाइड किया हूँ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जागा जैसे भी करना चाहो कर सकते हैं अब आगे बात करते हैं नमबर फो की बात करूं नमबर फो पर यार मैंने रखा है आईफून 11 को तो यार 4K में शूट कर सकते हो बैक कैमरे में फ्रेंट कैमरे भी आपको 4K ऑप्शन देखने को मिल जाता है प्लस भी अगर आपने सिनमेटिक शूट करना है व्लॉगिंग करना है ट्रावल व्लॉगिंग करना है आपके लिए पोफ़एल के डील हो सकती है आप इस स्मार्टफोन क और जा सकते हो कैमरा बहुत सच में बहुत ज्यादा तगरा उसके बाद आपको डिजाइन लुक वगरा तो अच्छी मेली जाती है प्लस 4.5 रेटिंग इसको भी देखने को मिल जाती है ठीक है पॉस्टिक कमेंट बार आप देखने को मिलेंगे आपको पता है यार एपल ब बात करते हैं आइफोन 11 के में स्पैसिलिकेशन की तो यार डिस्प्ले की बातों को 6.1 इंच लिकुट रिटीन दिस्प्ले मिल जाते है प्रसेसर की बातों को एट हटी बावन चिपसेट देखने हो मिल जाता है जो कि सैवन एनोमेटे टेक्नोलोजी के साथ बेस तो यार ब बात करों आपको 3-1-1-0 energy ब्हें जाते है वाल चार्जिंग स्पोर्ट करता है कैमेरे की बात करो आपको डूल कैमरा मिल जाता हो 12 MP3 वीडियो कर सकते हो यह वह प्राइस की बात हों को पचास हजार के बजट में आइफून 11 देखने को मिल जागा जो कि आपको 64GB के साथ देखने को मिलेगा अगर आपने वाँ पूर्ट इथी ही फ के बास जाना ना तो वह आपको मिलेगा या फिफ्टी सावन या फिटी एट थाउजन के बजट में तो अगर आपने इसको नंबर ठीपर रखने का एक रीज़न वो यह रीजन देखने को मिलता आपको design and इसके color बहुत प्यारे देखने को मिल जाते हैं अपने main topic की बात करते हैं मतलब camera की तो अगर आपने vlogging करने है video recording करने है travel videos करने है मैं आपको बताना जाता हूं मैं 10 की बात करूं लेकिन अभी नया phone लोच हो गया 11 भी आपको देखने को मिल जाएगा तो सेम प्राइस में देखने को मिलेगा मतलब अगर आपने MI 10 की और जाना आप जा सकते होगर आपने MI 11 की और जाना है आप उसकी और भी जा सकते हो दोनों स्मार्टफोन आपको पूरे लूटटड मिल जाते है सबसे पहले अगर आपने स्मार्टफोन को रखना है आप रख सकते आपको तगड़ा प्रसाइसन मिल जाता अगर आपने गीमिंग वगारा भी करनी है आप इसली नॉमली कर सकोगे अभी बात करते हैं इसके में स्पैसिफिकेशन की तो यह डिस्प्ले की बातों को 6.67 इच 3D-Code AMOLED डिस्प्ले मिल जाती जो की 90 रिफ्रेश्ट के साथ आती है मैंने आपको पहले भी रिपीड कर जया था कि इसकी डिस्प्ले क्वाल्टी तगड़ी होने वाली है अगर आप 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 इंडोर यूज करोगे आपकी क्वालिटी विकारा डिस्प्ले की बहुत तग को 4780 mm की बाडरी मिल्वाट की आपको फास्ट चाजींग मिल्च शार्च शार्च ब्लब leider सफारोड करता प्रस राव-, और कैमरा साडों मिल जाता एकija खक्रार. अपको और कामरा सेद्ड महलेफिल क्या उत्र TWO degrees आपका experience भी बहुत तगड़ा होने वाला प्राइस की बाकर उनको 49 था उनके बज़र में MI10 देखने को मिल जाता है तो यह मैंने आपको MI10 के भी बता दिया अगर आपने इस स्मार्टफोन के आपको 8K आप्शन देखने को मिल जाता है जो कि सच में एक प्रलस पॉइंट आ जाता है तो वहीं अगर आपको एक कैमरे के अगर्वान आपको स्मार्टफोन चाहिए अगर्वागिंग करना है ड्रावल व्लॉगिंगं और सिनमेटिक शूट करना अगर्वाइं बनाना आपके लिए टिक टॉक बनाने तो आपके लिए पॉफेक्टर डेल हो जाता है जो भी मतलब सामसंग की और से मतलब दोनों इशू आपको नहीं आने वाला दोनों स्मार्टफोन आपको 5G देखने को मिल जाते हैं तो अगर आपने लॉंग टाम रखने हैं आप पर रख सकते हो अभी बात करता है दोनों के में स्पैसिटिकेशन की तो सैमसिंग गलाएक्षी इससेफी की बात करूं पहले डिस्प्ले की बात करूं कि आपको 6.5 फॉलसी मिल जाती जोकी सुपर एमॉलेट डिसप्ले के साथा या प्रसेसर गया को स्न 35 एट 60 था मिल जाता है ठीक है जोकी दगडा प्रसेसर है सयवन notice तекст्वेस्टीक की बात करूं आपको 4500 डामेज की बैटरी मिल जाते है 25 वाट का फार्चा जब वालेस चार्जिंग भी स्पोर्ड करता है उसके बाद आपको रिवर्स चार्जिंग भी देखने को मिल जाते है के सेंसिंगाजी OS 2020 FWK बता दीया अभी बात करते हैँ सैंसिंग गलेकर स्टेordnung असचीन फ्लस की तो डिस्प्ले heparable की बात परते कारों स्नेपड्राइगन 865 दोनों सेवन एंदेमिट टेकनोलीजी के साथ बेज़त दोनों प्रसैसर बहुत अगड़ा ठीक है इस तोरेज की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाते है फ्लस S20 Plus के भी पता दिया, Samsung Galaxy S20 FV के भी बता दिया, अभी आपने देखना है, दोनों में से आपको जो सही लगता है, आप उसकी और जा सकते हो, camera का recording देखा जाए, बहुत तगड़ है, vlogging करनी है, मैं आपको पहली बता चुका हूँ, vlogging के लिए भी best है, camera के अको देखा जाए, photos बन आपको बताएंगे, तो यार अभी मेरी वीडियो, यहीं पर हो जाती है, अगर आपको मेरी बिच्चे लगी यार वीडियो को like करता है, comment करता है, share करता है, दोस्तों के भी दोस्तों को बताना, उनको भी कहता है, कि चैन को करदे subscribe, वीडियो को करदे like, और Instagram पे गलव फॉल झाल झाल झाल, झाल झाल, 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 झाल